दोस्तों जब से OnePlus Nord 3 बीस हजार के नीचे मिल रहा है ना, बहुत सारे भाई लोग मुझे सवाल पूछ रहा है कि 25,000 रुपीस में OnePlus Nord CE 4 कैसा रहेगा। सबसे पहले तो एक क्लियर कर दूं, OnePlus Nord 3 में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है। मैं क्यों बता रहा हूं कि Nord 3 को परचेस नहीं करना चाहिए, उसके लिए कार्ड में Nord 3 का डिटेल रिव्यू मिल जाएगा, वो वीडियो जरूर चेक कर लेना दोस्तों, वहां से ही आप लोगों को आइडिया लग जाएगा। मैं लगभग 90 डेज तक OnePlus Nord CE 4 primary phone के हिसाब से यूज कर रहा हूं, तो एक एक चीजों के बारे में आप लोगों को क्लियरली समझा पाऊंगा। सबसे पहले परफॉर्मेंस के बारे में ही बात करते हैं। Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 processor मिलता है, 8 लाख के ऊपर इसका अंतुतु स्कोर आया है। गिग बेंचमार्क 6 और सीपीयू थ्रॉटलिंग को भी मैंने रन किया था, ग्राफ आप लोगों के सामने ही है। Normal day to life uses में मुझे कुछ भी दिक्कत दिखा ही नहीं दिया। एप्लीकेशन ओपनिंग क्लोज वगैरह काफी अच्छा है और OnePlus के इस फोन में ना कोई भी बेकार एप्लीकेशन भी मिलता नहीं है, क्लीन यूजर एक्सपीरियंस मिलता है, एड वगैरह आप लोगों को शो नहीं करता है। देखिए नॉर्मल यूजेस में आप लोगों को एक प्रीमियम एक्सपीरियंस देगा। अब चलो गेमिंग के बारे में बात करते हैं। देखिए इस फोन में लगातार काफी टाइम तक मैं बीजीएमआई खेला हूँ। Smooth extreme setting and HDR extreme setting करके ही आप लोग बीजीएमआई खेल पाओगे। स्मूथ के अंदर 60 एफपीएस और एचडीआर के अंदर भी 60 एफपीएस। काफी अच्छा गेम चलता है, लैग जिटर फ्रेम ड्रॉप कुछ भी नहीं है, एफपीएस उतना ज्यादा गिरता नहीं है, चाहे आप एचडीआर सेटिंग के अंदर खेलो या स्मूथ सेटिंग के अंदर खेलो। 58, 57 ऐसा ही एफपीएस देता रहता है। बेसिकली आपको बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस निकाल के देता है। 25,000 रुपीस के नीचे ना OnePlus के यही एक फोन और पोको का एक फोन है जहां पे स्टेबल गेमिंग एक्सपीरियंस आपको निकाल के देता है। वरना ओप्पो का जो F27 Pro Plus जो IP69 rating के लिए जाना जा रहा है या Motorola Edge 50 Fusion बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग में है, ये सारे फोन में आप लोग इतना अच्छा गेम नहीं खेल पाओगे जितना अच्छा OnePlus के Nord CE 4 में आप लोग खेल सकते हो। और हाँ, गेमिंग के दौरान हीटिंग इशू भी मुझे दिखा ही नहीं दिया। गेमिंग के बारे में बात कर रहा हूँ तो बैटरी के बारे में भी बात करना बहुत ही जरूरी है। 5500 mAh का बैटरी मिलता है। मैं इस फोन को नॉर्मल यूज करता हूँ, डेढ़ दिन आराम से निकाल के दे देता है। अगर आप लोग कंटिन्यू गेम वगैरह नहीं खेलते हो, कुछ टाइम गेम खेलते हो, कुछ टाइम कैमरा एप्लीकेशन यूज करते हो, मतलब नॉर्मल से थोड़ा सा हेवी यूज करोगे, एक दिन आराम से निकाल के दे देगा। ये मैं आप लोगों को दावे के साथ बोल सकता हूँ। 100 वाट का फास्ट चार्जिंग एडाप्टर मिलता है दोस्तों। ब्रांड बोलता है कि 30 मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाता है। मैं जब रियल टाइम चार्जिंग में लगाता हूं तो वहां पे ना 45 मिनट के आसपास चला जाता है 0 से 100% चार्ज करने में। और चार्जिंग के दौरान भी कोई भी हीटिंग इशू नहीं था। एनएफसी इस फोन में नहीं मिलता है। 7 5G band दिया है। कॉल क्वालिटी भी इसका काफी अच्छा है और OnePlus के फोन में जनरली जो नेटवर्क होता है ना वो काफी अच्छा होता है। मतलब कॉलिंग के टाइम में या इंटरनेट जब आप लोग यूज करोगे हर एक टाइम में OnePlus का जो इंटरनेट सर्विस है वो थोड़ा सा बेटर ही होता है। और बहुत सारे भाई लोग मुझे बता रहा था कि यहाँ पे गूगल डायलर दिया है, कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह होता नहीं है। तो ऐसा नहीं दोस्त, आप लोग प्ले स्टोर में जाके ओ डायलर को इंस्टॉल कर लेना, OnePlus का खुद का ही डायलर है। उसको अगर आप लोग डिफॉल्ट में रखोगे तो कोई भी कॉल को बिना अनाउंसमेंट के रिकॉर्ड कर पाओगे और ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी है। L P D D R four X RAM, U F S three point one storage type दिया है। रैम मैनेजमेंट इसका बहुत ही अच्छा है, मतलब आप मान के चलिए कि 80% के आसपास एप्लीकेशन को रैम में रखा है। रिसेंटली OnePlus के फोन में एक अपडेट आया था, मैंने अपडेट कर लिया था। उसके बाद दोस्तों बहुत सारे छोटे मोटे बग्स था, वो भी इस फोन में फिक्स कर दिया गया है। और अपडेट के बाद बैटरी में भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट मुझे दिखाई दिया है। डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया है दोस्तों, साउंड क्वालिटी काफी अच्छा है, लाउड है। हाँ, और भी थोड़ा सा बेस ज्यादा होना चाहिए था, लेकिन अगर मैं प्राइस के हिसाब से देखूं तो मुझे तो ठीक ठाक ही लगा है। 6.7 इंच का full H D plus fluid AMOLED display मिलता है दोस्तों। बहुत सारे मूवी, बहुत सारे वीडियो वगैरह देखा हूँ, डिटेलिंग मुझे काफी अच्छा लगा। देखिए इस फोन में अगर आप लोग यूट्यूब में वीडियो देख रहे हो फोर के एच डी आर करके, पहले दोस्तों लैग होता था, लेकिन अपडेट के बाद अभी ये सब कुछ फिक्स कर दिया गया है। अभी अगर आप लोग फोर के एच डी आर कंटेंट देखोगे यूट्यूब के अंदर, वहां पे लैग नहीं होता है। आउटडोर में भी काफी टाइम तक मैंने यूज किया हूं, ब्राइटनेस बहुत ही अच्छा है, कड़ी धूप में भी अच्छी तरीके से विजिबल रहता है। इवन जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है वो भी काफी स्मूथ है। लेकिन दोस्तों कौन सा ग्लास का प्रोटेक्शन दिया है वो स्पेसिफाइड नहीं है। डिस्क्रिप्शन में ना मैं लिंक डाल दूंगा, वहां पे जाके आप लोग टेम्पर ग्लास या बैक केस वगैरह खरीद सकते हो। अब चलो कैमरा के बारे में बात करते हैं। बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। इस फोन के रियर कैमरा से full H D 60 FPS, 4K 30 FPS करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। सेल्फी में दोस्तों फुल एचडी 30 एफपीएस है, कम से कम सेल्फी में फुल एचडी 60 एफपीएस होना चाहिए था। खैर दोस्तों बहुत सारी इमेजेस वगैरह मैंने क्लिक किया था, इमेजेस क्वालिटी काफी अच्छा है, खूबसूरत है, डिटेलिंग भी काफी अच्छा है। इवन दोस्तों काला टोन वगैरह को भी काफी अच्छी तरीके से मेंटेन किया है। प्रोटेक्ट सैंपल देखिए, प्रोटेक्ट सैंपल में भी इंप्रूवमेंट आया है, पहले इतना अच्छा प्रोटेक्ट नहीं था, अभी बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट आया है। इवन दोस्तों नाइट के अंदर भी मैंने बहुत सारे इमेजेस वगैरह क्लिक किया था, उसका भी डिटेलिंग आप लोग यहाँ पे चेक कर लीजिए। अल्ट्रावाइड सैंपल नाइट के अंदर वो भी साइड बाई साइड मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ से ही आप लोगों को अंदाजा लग जाएगा। इतना ही नहीं दोस्तों, नाइट के अंदर बहुत सारे सेल्फी कैमरा सैंपल भी खींचा था। हाँ, थोड़ा सा अंधेरे में अगर आप हो तो थोड़ा सा नॉइस आता है, लेकिन अच्छे लाइटिंग कंडीशन में हो अच्छा पिक्चर खींच के देता है। इसका नाइट के अंदर प्रोटेक्ट मोड भी काफी अच्छा है सेल्फी कैमरा में। इवन डे लाइट के अंदर भी बहुत सारे मैंने सेल्फी कैमरा सैंपल खींचा था, तो भी आप लोग चेक कर लीजिए। देखिए नीचे गूगल ड्राइव का लिंक डाल दूंगा, वहां पे जाके बहुत सारी इमेजेस आप लोग ओरिजिनल क्वालिटी में आपके ही फोन में देख सकते हो और आप डिसाइड कर सकते हो दोस्तों कैमरा के लिए सही है कि नहीं। In display fingerprint sensor fast है, हैप्टिक फीडबैक भी बहुत ही बढ़िया है, मतलब महसूस होता है दोस्तों। अब चलो बात करते हैं ये फोन आप लोगों को परचेस करना चाहिए कि नहीं। देखिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज इसका प्राइस है, eight G B one twenty eight G B variant हमारे पास है और मैं लगभग काफी टाइम से 90 डेज के आसपास इस फोन को मैं यूज कर रहा हूँ। अभी भी दोस्तों डिस्काउंट वगैरह लगाओगे तो और भी दो हजार रुपीज डिस्काउंट मिल जाएगा, यानी कि ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज में ये फोन मिलेगा। और अगर आप डिस्काउंट नहीं भी लगाते हो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज में भी मुझे लगता है दोस्तों काफी अच्छा वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। इस प्राइस में जो सारे स्मार्टफोन मिल रहा है ना, बहुत सारे फोन है, मैंने बोला था Motorola Edge fifty Fusion, Oppo F twenty seven Pro plus five G, OnePlus Nord three जो बहुत कम प्राइस में मिल रहा है, वो सारे फोन को स्किप करके दोस्तों ये एक बैलेंस्ड फोन ले सकते हो ओवरऑल पैकेज वाला स्मार्टफोन है, हर एक दिक से भरपूर है। और हाँ, OnePlus का जो आफ्टर सेल सर्विस है वो भी काफी अच्छा है दोस्तों। मतलब जो ग्रीन लाइन का इशू वगैरह है वो तो इस फोन में मुझे अभी तक दिखाई नहीं दिया। देखिए वो अपडेट के वजह से आ गया था, अपडेट में बग्स था। अभी दोस्तों OnePlus उसको फिक्स कर दिया है और OnePlus के कोई भी फोन में दोस्तों मुझे तो ऐसा नोटिस नहीं हुआ अभी के टाइम में। बाकी फ्यूचर में क्या होगा वो तो मैं आप लोगों को बता नहीं सकता ना। उम्मीद करता हूं अभी आप लोग डिसीजन बना लिए हो। अगर आपके पास ये फोन है कमेंट बॉक्स में बताओ कैसा चल रहा है, और नहीं भी है तो कुछ भी बता सकते हो, पॉजिटिव कमेंट कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।